हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel शिखर Study Point पर। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आता है तो आप दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सामान्य हिंदी के क्वेश्चन पर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आगामी एग्जाम के लिए। दोस्तों, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं या जिसमें भी हिंदी पूछी जाती है तो ये सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए। दोस्तों, इसमें 25 क्वेश्चन है और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपके कितने सही हुए और आपको दोस्तों अपना स्कोर जरूर कमेंट करना है। तो क्वेश्चन अच्छे हैं तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म है। कन्नौजी अवधी, ब्रज बघेली, छत्तीसगढ़ी बांगरू, खड़ी बोली और बुंदेली। तो दोस्तों इनमें से कन्नौजी पश्चिमी हिंदी में जरूर आती है, पर ये अवधी है, ये दोस्तों अवधी ये पूर्व हिंदी में आती है, तो इस युग में सही नहीं होगा। अब ब्रज ये पश्चिमी हिंदी में आती है, पर ये बघेली पूर्व हिंदी में आ जाती है, दोस्तों ये भी सही नहीं होगा। अब है छत्तीसगढ़ी और बांगरू, बांगरू पश्चिमी हिंदी में आती है पर छत्तीसगढ़ी ये पूर्वी हिंदी हो जाती है, तो हमारा ऑप्शन बचा ऑप्शन नंबर डी, खड़ी बोली और बुंदेली। खड़ी बोली को कौरवी भी कहा जाता है, कौरवी या खड़ी बोली, ये पश्चिमी हिंदी की, की बोलियां हैं। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, वर्तनी की दृष्टि से सही शब्द है महत्व। महत्व दोस्तों इसमें आपको महत्व लिखना है, तो इस किस तरह से लिखा जाता है दोस्तों, ये लिखा जाता है तो के ऊपर दोस्तों ये होता है रॉ, तो ये होता है दोस्तों महत्व। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही होगा। अब दोस्तों अब आप लोग कहेंगे कि ये आसान क्वेश्चन है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये अभी जो पीसीएस परीक्षा हुई थी यूपी पीसीएस की, उसमें भी ये पूछा गया था कि महत्व कौन सा वर्तनी की दृष्टि कौन सा सही है। तो दोस्तों कोई भी क्वेश्चन हल्के में नहीं लेना है, सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। अगला है, तुम्हारा यह कथन मात्र अतिशयोक्ति है। तुम्हारा यह कथन मात्र अतिशयोक्ति है। तो आपको बताना कि दोस्तों इसमें कि अतिशयोक्ति की वर्तनी कौन सी शुद्ध है। तो दोस्तों आप लोगों ने जो सोचा होगा ये ऑप्शन नंबर सी सोचा होगा कि ये अतिशयोक्ति इस तरह ये होता है, पर दोस्तों ये आपका उत्तर बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पर कौन सा सही होगा, ये होगा अतिशयोक्ति, ये ऑप्शन नंबर डी इस तरह से लिखते हैं दोस्तों। ठीक है, बहुत बार आपने इस तरह से लिखा होगा जैसे इस तरह से ऑप्शन नंबर सी में है, पर आपको अगली बार से ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर डी अतिशयोक्ति, ये हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों। बहुत बच्चे इस पर कंफ्यूज होते हैं। अगला है, हिंदी वर्णमाला में संयुक्ताक्षर कौन से हैं। दोस्तों संयुक्ताक्षर हैं यह दोस्तों छ त्र ज्ञ, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही होगा। और दोस्तों य र ल और व, य र ल और व ये होते हैं अंत्यस्थ व्यंजन, अंत्यस्थ व्यंजन। और दोस्तों स स स और ह ये होते हैं हमारे ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन होते हैं, इनको भी आपको याद रखना है। और छ त्र ज्ञ ये होते हैं दोस्तों संयुक्त व्यंजन, संयुक्ताक्षर, ठीक है, संयुक्ताक्षर। अगला है, और दोस्तों आपको अपना कमेंट कितने सही हो गया आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। अगला है, उद्योग का संधि विच्छेद होगा उद धन योग, उद धन योग, उत धन योग या उत प्लस अयोग। दोस्तों ये तो नहीं होगा दोस्तों, उत धन अयोग, उत प्लस योग ये भी नहीं होगा, उत प्लस योग ये भी नहीं होगा दोस्तों, ये होगा उत प्लस योग, उत धन योग। तो दोस्तों इसमें कौन सी संधि होगी? तो इसमें दोस्तों ये होगी व्यंजन संधि, इसमें होगी व्यंजन संधि। दोस्तों इस तरह से और आता है, बहुत इंपॉर्टेंट, उच्चारण में पूछा जाता है, उच्चारण में कौन सी संधि होगी करके उसका संधि विच्छेद भी आता है। तो दोस्तों इसका होगा उत धन चारण, और इसमें कौन सी संधि होगी दोस्तों? इसमें इसमें भी व्यंजन संधि होगी। और स्वर संधि कितने प्रकार की होती है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आता है। स्वर संधि होती है पांच प्रकार की। अगला है, इनमें से कौन स्वर संधि का उदाहरण है? कौन स्वर संधि का उदाहरण है? पवन, नमस्कार, मनोहर या फिर संयोग। तो दोस्तों इसमें से संयोग ये हो जाएगा दोस्तों समधन योग, तो ये हो गया दोस्तों हमारा, इसमें होगी व्यंजन संधि, ये हो गया व्यंजन संधि। तो दोस्तों इसमें हो जाएगा व्यंजन संधि। और यह है नमस्कार दोस्तों, इसका नम है धन का नमस्कार, ये हो जाएगा दोस्तों विसर्ग संधि। और दोस्तों मनोहर है, ये हो जाएगा मनो धन हर, ये हो जाएगा दोस्तों मनोहर, और इसमें भी विसर्ग संधि है। और ये बचा था दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए पवन, इसमें हो जाएगी दोस्तों स्वर संधि। और स्वर संधि में भी कौन सी? स्वर संधि में भी अयादि संधि, अयादि संधि। और इसको संधि विच्छेद होगा पो प्लस अन, पो प्लस अन। अगर दोस्तों आए कि पावन, तो पावन के लिए दोस्तों ये पो प्लस पो अन और डबल हो जाएगा, दो मात्राएं हो जाएंगी, तो इसका हो जाएगा पावन। दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगला क्वेश्चन है, तत्सम किसे कहते हैं? तो तत्सम किसे कहते हैं? संस्कृत से उत्पन्न हुए शब्दों को, संस्कृत के शुद्ध शब्दों को, या विदेशी भाषा से आए शब्दों को, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों तत्सम कहते हैं यह है संस्कृत के शुद्ध शब्दों को। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला है, किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? तो दोस्तों इसमें आपको बताना है कि किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है। सीता भोजन बना रही है, टैगोर ने गीतांजलि लिखी है, श्याम रोता है या बच्चा फल तोड़ रहा है। तो दोस्तों इसमें आपको सकर्मक नहीं है तो वो होगी अकर्मक, तो आपको इसमें अकर्मक क्रिया बतानी है। दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, श्याम रोता है। दोस्तों रोना ये अकर्मक क्रिया होती है। दोस्तों जैसे बच्चा रोता है इस तरह से भी आ जाएगा, तो ये अकर्मक क्रिया होगी। अब दोस्तों बात करते हैं कि अकर्मक क्रिया क्या होती है। दोस्तों अकर्मक क्रिया होती है जब क्रिया को कर्म की आवश्यकता नहीं होती है, जब क्रिया को कर्म की आवश्यकता नहीं होती है या जहां कर्म का अभाव होता है, तो दोस्तों उसको कहते हैं अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया जैसे दोस्तों शेखर पढ़ता है, खेलता है, शेखर खेलता है, तो दोस्तों ये अकर्मक क्रिया हो जाएगी। और सकर्मक क्रिया क्या होती है? तो सकर्मक क्रिया होती है जब क्रिया को कर्ता को छोड़कर, जब क्रिया को कर्ता को छोड़कर कर्म की आवश्यकता होती है तो उसे दोस्तों सकर्मक क्रिया कहते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, मैं यह काम मैं आप कर लूंगा, यह काम मैं आप कर लूंगा, तो पंक्तियों में आप क्या है? दोस्तों ये आप क्या है ये बताना आपको। ये किस प्रकार का सर्वनाम है? संबंधवाचक सर्वनाम है, निजवाचक है, निश्चयवाचक सर्वनाम है या पुरुषवाचक सर्वनाम है? दोस्तों ये आप है, ये हो जाएगा निजवाचक सर्वनाम। तो निजवाचक सर्वनाम में क्या होता है? जब वक्ता या लेखक, वक्ता या लेखक जिन सर्वनामों का प्रयोग स्वयं के लिए करता है, अपने आप के लिए करता है, तो वहां पर निजवाचक सर्वनाम होता है। दोस्तों अब क्वेश्चन ये भी आता है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के भेद होते हैं दोस्तों छह भेद होते हैं। और छह भेद कौन कौन से होते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम होता है, और होता है संबंधवाचक सर्वनाम होता है, और प्रश्नवाचक, और ये छठा निजवाचक सर्वनाम। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला है, निम्नलिखित वाक्यों में से एक संयुक्त क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ है। मेरे हाथ से गिलास गिरा और टूट गया, मैं अपने घर में रहूंगा, स्वस्थ होना है तो तुमको दवा पीनी पड़ेगी। अगला, लड़का प्रसन्न होकर चलता बना। तो दोस्तों इसमें संयुक्त क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ है, तो दोस्तों यह है मैं अपने घर में रहूंगा, इसमें किसी तरह की संयुक्त क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला है, हिंदी में वचन की संज्ञा होती है। तो दोस्तों हिंदी में वचन की संख्या कितनी होती है? तो हिंदी में होती है दो, अगर संस्कृत में आए तो तीन, एक वचन और बहुवचन। अगला है, निम्न में कौन सा कौमुदी, निम्न में से कौन सा कौमुदी का पर्यायवाची शब्द है? रोशनी, ज्योति, चंद्रहास या चांदनी। दोस्तों कौमुदी का पर्यायवाची हो जाएगा चांदनी, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला है, तुम्हारे पक्ष में कितने मत पड़े और डॉट डॉट कितने, तो दोस्तों यहाँ पर होगा निपक्ष, विरोध, समर्थन या विपक्ष। तुम्हारे पक्ष में कितने मत पड़े और तुम्हारे विपक्ष में कितने मत पड़े, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा विपक्ष। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला है जुड़ा जुड़ा, जुड़ा जुड़ा शब्द का, शब्द युग्म का सही अर्थ है। दोस्तों मिलन, मिलान और बुखार और अधिकार और अविश्वास, तो इन दोनों ऑप्शन को हटा देते हैं। तो आपको इन दोनों में कंफ्यूजन हो रहा होगा कि ये फर्स्ट जुड़ा का क्या लगाएं और सेकंड का क्या लगाएं। दोस्तों इन दोनों में है दोस्तों फर्स्ट जुड़ा, ये जो जुड़ा है दोस्तों इसका होता है संलग्न, ठीक है, संलग्न। और ये जो जुड़ा होता है वो होता है केसु का बंधन, केसु का बंधन। तो इस तरह से हमारा ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है हाथ में पकड़कर चलाए जाने वाले हथियार को क्या कहते हैं। दोस्तों बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं एग्जाम हॉल में कि अस्त्र कहते हैं या शस्त्र कहते हैं, और जो लोग पढ़ के नहीं जाए रहते तो वो तलवार करके भी आ जाते हैं। तो दोस्तों हाथ में पकड़कर चलाए जाने वाले हथियार को कहते हैं शस्त्र, और फेंक कर चलाए जाने वाले हथियार को कहते हैं अस्त्र। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो हाथ में पकड़कर चलाए जाने वाले हथियार को शस्त्र। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनेकार्थी है? प्राणी, प्रेत, धतूरा या फिर पृष्ठ। तो दोस्तों इसमें से होगा पृष्ठ हमारा अनेकार्थी शब्द है। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला है दुलारा, दुलारा में आपको उपसर्ग बताना है। दोस्तों उपसर्ग क्या होते हैं? जो शब्द के, शब्दों के आरंभ में लगते हैं और उनके अर्थ को बदल देते हैं। और दोस्तों प्रत्यय होते हैं जो शब्द के अंत में लगते हैं और उनका भी अर्थ परिवर्तित कर देते हैं। तो दोस्तों दुलारा में बताना आपको, दुलारा ये उप तो होगा नहीं दोस्तों, बी भी नहीं होगा। अब दू या दू, इस दोनों में से बताना आपको। दोस्तों विसर्ग तो है नहीं, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा दू बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है द्विगु समास, द्विगु समास है दोस्तों, इसमें आपको बताना है कि किसमें द्विगु समास है, नवरात्र, ऊंच नीच, चक्रपाणि या फिर पीताम्बर। दोस्तों द्विगु समास क्या होता है? द्विगु समास में दोस्तों, दोस्तों इसमें पूर्व पद संख्यावाची विशेषण होता है। पूर्व पद जो होता है संख्यावाची विशेषण होता है। तो इसमें बताना है कि आपको किसमें द्विगु समास है। तो दोस्तों नवरात्र, नवरात्र यानी कि नौ रात्रियों का समूह, नौ रात्रियों का समूह ये हो जाएगा नवरात्र। और दोस्तों इसमें समास होगा द्विगु समास, द्विगु समास, ठीक है दोस्तों। और ऊंच नीच है, ऊंच और नीच, इसमें कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसमें हो जाएगा द्वंद्व समास, जैसे माता पिता, भाई बहन, ऊंच नीच, ये हो जाएगा द्वंद्व। और दोस्तों ये चक्रपाणि और ये पीताम्बर, दोस्तों इन दोनों में हो जाएगा बहुव्रीहि समास। चक्रपाणि अगर इसका समास विग्रह करें दोस्तों, तो चक्र है हाथ में जिसके, चक्र है हाथ में जिसके, अर्थात कि भगवान श्री कृष्ण। और ये पीताम्बर, पीला है अंबर जिसका, या पीला है वस्तु, ये हो जाएगा ये भी भगवान श्री कृष्ण के लिए पीताम्बर। दोस्तों इसमें क्या होता है बहुव्रीहि समास में, पहला पद और दूसरा पद मिलकर, पहला पद और दूसरा पद मिलकर किसी तीसरे की ओर संकेत करते हैं, तो वहां पर बहुव्रीहि समास होता है। अगला है, इनमें से अर्ध विराम का चिन्ह कौन सा है? अर्ध इसमें इनमें से अर्ध विराम का चिन्ह कौन सा है? दोस्तों ये हो जाएगा अर्ध विराम, ऑप्शन नंबर बी। और दोस्तों ये पहला है, ये है पूर्ण विराम, पूर्ण विराम का ये चिन्ह है दोस्तों। और ये है ऑप्शन नंबर सी, इसे अल्प विराम, इसे अल्प विराम कहते हैं। और दोस्तों डी जो है यह है निर्देशक चिन्ह, निर्देशक चिन्ह। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला है दोस्तों, इनमें से बताना है कि आपको कौन सा वाक्य शुद्ध है। तो ऑप्शन ए है विद्या श्रेष्ठ धन होती है, या विद्या श्रेष्ठ धन होता है, या विद्या श्रेष्ठ धन मानी जाती है, या विद्या श्रेष्ठ धन नहीं होती है। तो दोस्तों सबसे पहले ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे, तो विद्या श्रेष्ठ धन नहीं होती है, तो पहले इसको हटा देंगे दोस्तों। विद्या श्रेष्ठ धन होता है दोस्तों, ये दो ऑप्शन आपने काट दिया इस तरह से। अब ऑप्शन ए और सी में से बताना, विद्या श्रेष्ठ धन होती है या विद्या श्रेष्ठ धन मानी जाती है। दोस्तों इसमें से हमारा सही होगा विद्या श्रेष्ठ धन मानी जाती है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है, जो पहले कभी न हुआ हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। जो पहले कभी ना हुआ हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। अद्भुत, असंभव, अद्वितीय या अभूतपूर्व। जो पहले कभी ना हुआ हो दोस्तों उसको कहते हैं अभूतपूर्व, और असंभव जो कभी संभव ना हो, असंभव जो संभव ना हो। अगला है, संविधान में हिंदी को कहा गया है आर्य भाषा, संपर्क भाषा, राष्ट्रभाषा या फिर राजभाषा। दोस्तों संविधान में हिंदी को कहा गया है आर्य भाषा, ऑप्शन ए, और संपर्क भाषा दोस्तों इन दोनों को काट देंगे। अब दोस्तों सी और डी में से आपको बताना है राष्ट्रभाषा या फिर राजभाषा। दोस्तों संविधान में हिंदी को तो बहुत से लोग राष्ट्रभाषा कर देंगे दोस्तों, ये गलत होगा। तो संविधान में हिंदी को कहा गया है राजभाषा, राजभाषा, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों अभी तक आप, हम, आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसके साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाइए। अगला है दोस्तों, अभी मुहावरा है, जाके पाँव न फटे बिवाई सो क्या जाने पीर पराई। दोस्तों इसका आपका अर्थ बताना है, दयालु होना, दूसरे के कष्ट को अनुभव करना, कठोर होना या जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है। दोस्तों चलिए इनमें इन्वेट करते हैं इसमें से, जाके सिर न फटे बिवाई सो क्या जाने पीर पराई। दोस्तों दयालु होना, इसको आप हटा लीजिए, कठोर होना ये भी नहीं होगा। और दोस्तों बी और डी में से आपको बताना है, दूसरे के कष्ट को अनुभव करना या फिर जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है। तो दोस्तों इसमें से ज़्यादा सही है जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है, तो ऑप्शन नंबर टी हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला है, उसने कहा था क्या है। दोस्तों उसने कहा था क्या है, उपन्यास है, निबंध है या कहानी है या खंड काव्य है। दोस्तों उसने कहा था यह है कहानी। दोस्तों ये कहानी है और इसको लिखा है चंद्रधर शर्मा, चंद्रधर शर्मा, और इनका उपनाम है गुलेरी। चंद्रधर शर्मा गुलेरी, इन्होंने लिखा है उसने कहा था, यह है उनकी कहानी। अगला है, छंद मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? दो, तीन, चार या फिर छह। तो दोस्तों छंद होते हैं, ये होते हैं दोस्तों दो प्रकार के, और कौन से? मात्रिक छंद, मात्रिक छंद और वर्णिक छंद, मात्रिक छंद और वर्णिक छंद। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। आज के क्वेश्चन कैसे लगे आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, अच्छे से तैयारी करते रहिए। आपकी कौन।